हेलो फ्रेंड्स, तो गाइस इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप किस तरीके से Groww app पे अपना फ्री डीमैट अकाउंट बना सकते हैं। इसके लिए कोई भी आपको चार्जेस देना नहीं पड़ेगा। और ये जो है Groww app का अकाउंट ओपनिंग करना बहुत ही ज़्यादा ईजी है। तो जैसा मैं यहाँ पे करूँगा step by step, आप भी सेम वैसा ही करें। आ, <clears throat> आप भी अपना Groww app में डीमैट अकाउंट बना सकते हैं और ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से इसको डाउनलोड कर लेना है Groww app को। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे कर लिया, इसको यहाँ पे यहाँ से ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद जो Groww app का जो इंटरफेस है कुछ इस तरीके से दिखेगा। तो यहाँ पे कंटिन्यू विथ गूगल अकाउंट से जाएंगे। यहाँ पे जितने भी गूगल अकाउंट है वहाँ पे सब शो होगा। तो जिस भी से भी आप लॉगिन करना चाहते हैं वहाँ पे आप क्लिक कर देंगे। वहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपसे मोबाइल नंबर मांगेगा, वो आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। उसके बाद एक ओटीपी कोड आएगा आपके मोबाइल नंबर पे, वो आप वहाँ पे आपको इंटर कर देना है। फिर आपको पैन नंबर यहाँ पे डाल के क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक कर देना है। तो आपका जो नाम है पैन कार्ड पे वैसा यहाँ पे शो हो जाएगा। तो कंफर्म पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ डाल देना है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपका अपना जेंडर सेलेक्ट करेंगे, सिंगल है या मैरिड है वो सिलेक्ट करेंगे। और यहाँ पे आपका जो ऑक्यूपेशन है वो क्या है, तो उसमें से कोई भी एक चुन सकते हैं जिसमें भी आप एप्लीकेबल हो रहे हो। और यहाँ पे आपको इनकम डालना है कि आपके साल की इनकम कितनी है और यहाँ पे आपके एक्सपीरियंस कितना है ट्रेडिंग में, वो यहाँ पे शो करना है। तो अगर आपको कुछ भी एक्सपीरियंस नहीं है तो यहाँ पे नो एक्सपीरियंस पे क्लिक कर सकते हैं, या फिर या फिर वन ईयर या टू ईयर डाल सकते हैं जैसा आपका एक्सपीरियंस है। उसके बाद आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको मदर नेम और फादर नेम फिलअप करना है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको बैंक अकाउंट यहाँ से सेलेक्ट करना है, आपका किस बैंक में अकाउंट है वो यहाँ पे लिस्ट आ रही है, नहीं आ रहा है तो यहाँ पे आप सर्च भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे सर्च बाय नेम है, यहाँ पे आप टाइप करके लिख सकते हैं जो भी आपका बैंक अकाउंट है। तो जैसे कि मेरा बैंक ऑफ महाराष्ट्र है तो यहाँ पे मैं बैंक ऑफ महाराष्ट्र टाइप कर रहा हूँ, तो यहाँ देखो यहाँ पे आ गया है। अब यहाँ पे आपको I F S C code यहाँ पे टाइप करना है आप अपने ब्रांच का। तो यहाँ पे पूरी डिटेल आपके सामने आ जाएगी। तो यहाँ पे डिटेल आ चुकी है और Groww app की तरफ से आपके उसी अकाउंट पे एक रुपया क्रेडिट किया जाता है जिससे आपका बैंक वेरीफाई होता है। तो यहाँ पे एक रुपया क्रेडिट हो चुका है मेरे बैंक अकाउंट में, इससे ये बैंक वेरीफाइड हो चुका है। अब यहाँ पे आपको डिजी लॉकर के थ्रू यानी कि अपना आपका जो आधार कार्ड है उसको यहाँ से वेरीफाई किया जाएगा। तो यहाँ पे प्रोसीड फॉर के वाई सी पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपको इस बॉक्स में टिक मार्क करना है और ऑथेंटिकेट आधार पे क्लिक कर देना है।
यहाँ पे आपको आधार कार्ड का जो नंबर है आपके, वो यहाँ पे टाइप करना है और उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी कोड आएगा, वो यहाँ पे आपको टाइप करना है और कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको अलाउ पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे केवाईसी प्रोसेस कंप्लीटेड लिख के आ गया है। यहाँ पे प्रोसीड फॉर, अब क्या करना है, आपको एक फ़ोटो क्लिक करना है। तो कैमरे में जाएंगे, जब यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक आपका फ्रंट कैमरा चालू हो जाएगा। तो यहाँ से आप अपना फ़ोटो एक ले सकते हैं। यहाँ से आप क्लिक करेंगे, लुक्स गुड पे क्लिक कर देंगे तो आपका ये फ़ोटो का हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे प्रोसीड टू सिग्नेचर पे क्लिक करना है आपको। तो यहाँ पे आपका ऐसा विंडो खुल के आएगा, इस पे आपको सिग्नेचर करना है, आपका जो सिग्नेचर है। तो यहाँ पे जो विंडो है इस पे आपको उंगली की हेल्प से आपको सिग्नेचर करना है एज it is जैसा आप करते हैं। अगर करने में कोई गलती हो रही हो तो यहाँ पे रीसेट का ऑप्शन आता है, उस पर आप क्लिक करके दोबारा फिर से आप अपना साइन दे सकते हैं। जैसे ही आपका ये साइन सही हो गया तो यहाँ पे फिर आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे अगर आपको नॉमिनी का नाम देना है तो यस प्रोसीड पे करना है और नहीं देना है तो नो स्किप दिस पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको नॉमिनी का नाम लिखना है, उसके बाद नॉमिनी से आपका रिलेशन क्या है वो यहाँ पे लिखना है। दूसरा आपका नॉमिनी का डेट ऑफ बर्थ लिखना है और नॉमिनी का आइडेंटिटी प्रूफ लिखना है। इसके अंदर आप आधार का आधार नंबर डाल सकते हैं आइडेंटिटी प्रूफ के लिए। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आधार नंबर टाइप करने के लिए बोला जा रहा है, तो आपको यहाँ पे आधार नंबर टाइप कर देना है उस नॉमिनी का। उसके बाद कंफर्म आइडेंटिटी प्रूफ पे क्लिक कर देना है, उसके बाद फिनिश पे क्लिक कर देना है। प्रोसीड टू आधार ई साइन पे फिर आप ऑप्शन आता है, इस पर आपको क्लिक करना है। प्रोसीड टू ई साइन पे क्लिक कर देना है यहाँ पे। तो ये जो अकाउंट ओपनिंग फॉर्म है ये आपको पूरा दिख के आ जाएगा। जब जैसे आप इसको नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पे दिखेगा कि आपकी साइन भी यहाँ पे आ जाएगी और आपका फ़ोटो भी इसमें रहेगा। जैसे कि ये साइन देख सकते हैं कि साइन आ चुकी है और ऊपर देखेंगे तो आपका यहाँ पे फ़ोटो भी आ चुका है। आपका ये जो अकाउंट ओपनिंग फॉर्म है ये फिलअप हो चुका है। यहाँ पे साइन नाउ पे क्लिक कर देना है। फिर एन एस डी एल की वेबसाइट खुलेगी, इसके अंदर आपको आधार नंबर टाइप करना है और सेंड ओ टी पी पे क्लिक कर देना है। जैसे ही ओ टी पी आपके मोबाइल नंबर पे आएगा वो ओ टी पी यहाँ पे टाइप करके वेरीफाई ओ टी पी पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है।
तो यहाँ पे कॉन्ग्रेचुलेशन मोहम्मद आसिफ मोहम्मद इब्राहिम अंसारी आ गया है। अब यहाँ पे हम इसको स्टार्ट कर सकते हैं, हमारा अकाउंट बन गया है, वो भी फ्री में। अब यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट डालना है या पिन डालना है वो आपको मांगा जाएगा, वहाँ भी आप क्लिक कर सकते हैं। अब देख सकते हैं कि आपका ये डीमैट अकाउंट Groww app पे बन चुका है, वो भी पैसे भी नहीं लगे हैं। और ये इस पर अब क्या होएगा कि आप जब इसमें जाएंगे अपने प्रोफाइल पे तो आपको इसमें सौ रुपया भी क्रेडिट कर दिया जाता है फ्री में, ताकि आप उसको इन्वेस्ट कर सके, उससे स्टार्ट कर सके। तो इस इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उस लिंक से आप ये Groww Groww app को डाउनलोड करेंगे और अपना अकाउंट बनाएंगे तो आपको भी आपके अकाउंट पे सौ रुपया मिल जाएगा इन्वेस्ट करने के लिए। तो गाइज़ बस इस वीडियो में इतना ही था। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो इसे लाइक कर दे, शेयर कर दे और आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दे। तो चलिए गाइज़ फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।